मौल विजिट करा और आपने कोई एक ऐसी ड्रेस देखी या कोई ऐसी चीज देखी जिससे कि आप एकदम मंत्र मुग्द हो गयों इस टार प्रक हो गयों जी हां मेरे साथ ऐसा हुआ मैंने ऐसी एक मौल गई थी और वहां पे मैंने डबल्यू का शोरूम में ये कपड़ा दे आए फिर मैंने online इसको देखा और मैंने देखा कि ये शॉपर स्टॉप पे अवेलिबल था डिस्काउट पे और ये छे हजार में मिल रहा था मुश्किल से मैंने कितने दिन वेट करें इसके लिए पैसा जमा किया और इसको मैंने और और करने के बाद आप देखो ये कितने गंदे से इन लोगोंने पैक करके डेलिवर करा है कि 6,000 का कुछ देहाती जैसा कुछ कपड़ा ये लग रहा है प्लस आप देख सकते हैं इसके ब्रैंडिंग राहुल मिश्रा ने इसको करा हुआ है और ये विश्फुल ब्रैंड का है और इसका प्राइस टाग आप देख सकते हैं मैंने ये फोटो आपको दिया है और ये इसका जो वर्क मैंने देखा था ना इसी की वज़े से मैंने इसको परचेस करा हुआ था बट अब मैं इतनी जादा अपसेट हो गई जब ये मेरे पास आया बिकॉज ये कहीं से भी 10,000 का माटेरियल लग ही नहीं रहा था प्लस इसकी जो काम थे ना वो काम भी बिलकुर अच्छा नहीं था लूज थ्रेट से इधर उधर से और इत्ती जादा मितलब आप देखो उपर की तरफ यहां पर आपको मोतियों का काम देख रहा है पर इस तरफ आपको नहीं दिख रहा है तो इस तरीके से यह मुझे मिला था जो कि बहुत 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 डिसपॉइंटिंग था तो विश्फुल एक बहुत बड़ा और प्रेमियम ब्रैंड है मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं विश्फुल जैसा ब्रैंड अभी मतलब अभी तो मैं कुछ कर नहीं रही हूँ फिलाल इतनी अर्णिंग नहीं करती हूँ तो इतनी महेंगे कपड़े मैंने सोचा नहीं था कि मैं ले पाऊंगे बट वही था कि मुझे रात को नीन नहीं आ रही थी कि यह कपड़ा मुझे इतना पसंद आ गया था यह ड्रेस और मेरे कॉलेज में कॉन्वोकेशन भी था तो मैं सोच रही थी कि कुछ इंडियन पहनना है तो मैं इसी को पहनोगी बट गाइज इतना मैं सैड हो गई आगे से इस तरीके से देख रहा है इतना मैं सैड हो गई इसका जो वेलवेट का मटेरियल था ये इतना जादा अच्छा था लेकिन मैं सैड इसली होई कि इन लोगों ने तो कपड़ा भेजा पर उसके साथ दुपट्टा भूली गए दुपट्टा मुझे दिया ही नहीं और दूसरा चीज कि इसका जो ये जो आप साइज देख रहा जाता मैंने लेकिन मुझे इसका ये स्मॉल साइज रिसीव हुआ है उपर का जो आप ये कुरता जो इसका है प्लस आप इसके थ्रेट्स देख रहा हुआ है हाथ से स्टिच करे है मशीन से करे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा फिकाज ये इतना ही बेकार और एकदम से लग इतना डिजाइन और इतनी बड़े ब्रैंड का यह कपड़ा है इसका थ्रेड अनौल आप देख सकते हैं इतनी ज्यादा लूस थ्रेड्स है प्लस इसकी स्टिचिंग बहुत ज्यादा बेकार है थर्ड क्लास ऐसा लग रहा है कि यह इससे अच्छा तो मेरे घर के पास जो सोन डिजाइन था वतलब माल में मैंने देखा था तो मल की लाइटिंग इन इन ओल इतनी अच्छी होती है कि आपको इतने अच्छे अच्छे से आपको दिख रहा था ना तो मैं सामने से इसको देखी थी पट जब यह मेरे पास रिसीव होके आए ना तो एक तो इसका कलर बहुत जादा तो थोड़ा प्रीमियम लग रहा था मतलब इतना भी प्रीमियम नहीं जो अच्छा क्वालिटी का जो वेलवेट आते ना वह था सॉफ्ट था कमफ्रेबल तो वेर था बट वहीं है कि अगर आप इसको गरमी में लेते हो समझ के टाइम में तो आपको गरम लगेगा अभी भी आपको ad में या कभी भी आप wishful का site खोलोगे या w में जाओगे तो आपको definitely दिखेगा महाँ पे तो आप समझ जाओगे कि इसको लेना है कि नहीं लेना है अभी भी ये naika pay and other websites में 10,000 में मिल रहा है आप देखो इसकी MRP और जब ये 6,000 हुआ था ना तो मैं एकदम से पागल होगी थी कि छल 6,000 होगी है तो अब भी ले लेती हूँ मुझे नहीं पता ये duplicate है या first copy है बट सारी tagging और जो भी है ये तो एकदम से लग रहा है कि original चीज है बट अगर original चीज है तो मैं बहुत कफा हूँ शॉपर स्टॉप से कि उन लोगों ने मुझे बस एक normal से plastic packaging में ऐसे बस डाल के उन लोगों ने भेज दिया उन लोगों ने एक अच्छे से इसको प्रेस कर किया जो भी अच्छे से जिस तरह से deliver करना चाहिए तो महिंगा चीज उस तरीके से मुझे नहीं मिला प्लस एक दुपट्टा भी missing था तो बताओ या दुपट्टा ही नहीं दिया 10,000 का ड्रेस और दुपट्टा नहीं मिला यह कैसे हो सकता है तो यह इसका बाजू है और इसके अंदर की तरफ आप देख सकतो एक्स्टा कपड़े भी है सच बताओ तो मैं इस पर विडियो नहीं बनाने वाली थी लेकिन क्या बताओ इतना ज़दा पैसा वेस्ट लगाना कि मुझे लगा कि मुझे आप लगों को बताना चाहिए विश्फुल जैसा ब्रैंड और अक्चली होता क्या है इसको मैंने रिटर्न तो कर दिया पैसे भी वापस आ गए मेरे लेकिन वहीं है कि पैसे आने में बहुत ज़दा टाइम लग गया और शॉपर स्टॉप तो थर्ड पार्टी आप्स यूज़ करते है यूनो बैंक यू एक्सली पहनना चाहती हो जो एक्सल पहन रही हो उसका वो साइस है तो आप उसको small base देते हो और जो मैंने order करा मुझे वही मिलना चाहिता ना तो यहां पर तो मुझे small मिल रहा है अपर इसका करो क्या बैट बैट के मैं बच इसको देख रही थी देख देख के मैं इसको रो रही थी कि इसको वापस करो और मेरे पैसे वापस कर दो चलो ठीक है इस उपर की कुर्टी का तो छोड़ो दूपट्पा तो आया नहीं तो उसपे तो कुछ कॉमेंट ही नहीं कर सकती मैं क्या बोलू मैं और सबसे बड़ी बात कि यह इतना जादा सुन्दर इसका काम था लेकिन हरकत एकदम बेकार तो कपड़ा एकदम बेकार अभी नीचे में नीचे में कोई काम नहीं है नीचे में बस यह कॉटन का एक ऐसे बॉर्डर का कपड़ा इसमें लगा दिया गया है और ट्रस्ट मी गाईज यह इन परसन ना इतना बेकार दिख रहा था मैं तो इसको कैमरे में भी कैप्चर कर रही थी तो इतना बेकार से ह तो आगे अगर आप विश्वल की कुर्तियां लेते हो तो ये बात आप ध्यार में रखना कि ये इतना वर्थ इत नहीं है मुझे यही समझ में आ गया है और अगर मैं इस पैंट के बात करू ना क्या है ये मतलब क्या है क्या आप बोलू मैं इसके बार में देखो ये कितना जादा बड़ा है मतलब एक्सल और करो करा मैंने तो मुझे एक्सल मिलना चाहिए ठीक है मुझे क्या मिलता है उपर का कुर्ती स्मॉल दुपट्टा गायब और नीचे का ये शरारा पैंट ये मुझे ट्रिपल एक्सल मिल रहा है उससे भी जादा इनफाक्ट फोर एक्सल ही है ये इसको मैं you know सोची भी नहीं कि पहनू पहनू कैसे मैं इसको मैंने जैसे इसको डाला इतना बड़ा था कि इसमें आप मैं इसमें तीन बार गुझ जाती ऐसी गलती कैसे कर सकते है वो लोग पैंट अठी के चलो स्मॉल भीजा तो स्मॉल नीचे कभी स्मॉल होना चाहिए तो ऐसा कैसे हो गया नीचे कभी एकदम अलग उपर का एकदम अलग और इतना बड़ा यह और पता यह सिर्फ कॉटन का नॉर्मल साज जो कॉटन का फैबरिक आता है ना वैसे वाला कपड़ा था एक यहां पे लास्टिक लगा हुआ था बहुत जाद हुआ भी तो हजार रुपे का यह पैंट हो सकता था बट दस हजार में यह पैंट आया और यह देखो आप र ना हुलमिष्ट twist का विशुल का ब्रेमियम है इतना जादा महगा है लेकिन आपको पता है कि यह कैसा कौ culpritie wise आता है तो यह अब आपको इतने पैसे देखे इस ब्रैंड को लेना है कि नहीं लेना है आपको पता है ऑनको फिर भी लेना है तो मैं जह सामने से डेखके लो ओ तो और बिल्कुल भी मत करना अगर आप मुझे इंस्टेग्राम पर फॉलो करना चाहते हो तो प्लीज फॉलो कर लो हैंडल है एवन चेरी एड़ आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मैं और भी ऐसे वीडियो करने वाली हूं तो प्लीज स्टेट तून मेरे वीडियो को लाइक कर दो, कॉमेंट कर दो और सब्सक्राइब तू चरी एड़ क्रेजी आइडियाज